एक्सप्लेन वीकेंडी वाला मैच, गॉडल ऐसा गलती क्यों की? गलती नहीं, बट मुझे लगता है कि आ, गलती नहीं थी वो वो उन्होंने जानबूझ के किया वो चीज़। I hope कि उन्होंने जानबूझ के किया। मोटिवेशन की थोड़ी कमी हो गई शैडो के डाउन होते ही। I hope कि शैडो को बहुत अच्छे वर्ड सुनने को मिले होंगे। मुझे आइडिया नहीं है, बट मैं गेस कर रहा हूँ <laughs> कि शैडो भाई को थोड़ा बहुत प्यार दिया गया होगा घातक भाई के द्वारा कि तुमको क्या चुल मच रही है अकेले जाने की। बट सच में यार क्यों अकेले घूमना होता है भाई को? I know आजकल सारे आईजल्स स्पेक्टेटिंग, स्काउटिंग, बाकी सारी चीजें वो करते हैं, बट थोड़ा सा बच के करना चाहिए। इतना ज्यादा ओपन में जाने का मतलब है वो भी वीकेंडी जैसे मैप्स पे जहां आपको पता ही नहीं है कि ड्रॉप लोकेशंस टीम्स का कहाँ हो सकता है, कैसे हो सकता है, वहां पे अकेले घूमना थोड़ा सा फाइनली दिल को सुकून मिला। हाँ सुकून तो, क्योंकि वो चौथा मैच था वीकेंडी का भाई, चौथा मैच था। शैडो स्टोरी बताओ क्या है,
दिखा तो दी वही जॉनी वही जॉनी की स्टोरी शैडो ने डाली।
क्या था शैडो का, क्या स्टोरी था? अच्छा वो जॉनी की कौन सी स्टोरी थी?
जॉनी की फोटो दिखाई थी।
अच्छा वो जोनाथन के रोने वाली, वो वाली। हाँ भाई कोई भी प्लेयर होगा हालात वैसे ही हो जाएंगे भाई उसके, तो शायद इसीलिए पूरा डिमोटिवेट से हो गए थे वो वीकेंडी में शैडो के डाउन होने के बाद, क्योंकि मुझे नहीं लगता गॉयल जैसे इतनी एक्सपीरियंस लाइनअप ये गलती वो करें जहां पे ऐसा अंधा घुस जाए किसी के ऊपर, वो चीज पॉसिबल नहीं होगी।